हो एक शहर ऐसा, जहां तेरे मेरे जिवा कोई और ना हो, ना शूर हो ना हो हलचल कोई, इस जमाने का जहां कोई जोर ना हो। कुछ सितारे हो, हो एक चांद जहां, जहां सूरज इतना मगरूर ना हो, जहां तितलियों का बसेरा हो आसपास हमारे, जहां रूठने विछडने का दस्तूर ना हो। हो थोड़ी सी चांद ने बस जहां, हो थोड़ी सी चांद ने बस जहां, जहां दिल बार बार तूटने को मजबूर ना हो, हो एक शहर ऐसा जहां तेरे मेरे जिवा कोई और ना हो। गीतों की महफिल, बातों की महफिल यानि आपकी अपनी महफिल निशिगंधा में आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है। मेरे दिल के चैंद ओ मेरे दिल के चैंद चैंद आए मेरे दिल को दुबा की जिये। ओ मेरे दिल के चैंद चैंद आए मेरे दिल को दुबा की जिये। अपना ही साया देख के तुम जाने जहां शर्मा गए। अभी तो ये पहली मन्जिल है तुम तो अभी से घबरा गए। मेरा क्या होगा सोचो तो जरा। हाए ऐसे न आहे बरा की जिये। ओ मेरे दिल के चैंद चैंद आहे मेरे दिल को दुबा की जिये। आपका अर्मा आपका नाम मेरा तराना और नहीं। इन जुकती पलगों के सिवा दिल का ठिकाना और नहीं। जचता ही नहीं आँखों में कोई। दिल तुम को ही चाहे तो क्या की जिये। ओ मेरे दिल के चैंद चैंद आये मेरे दिल को दुबा की जिये। यूं तो अकेला भी अकसर गिर के संहल सकता हूँ मैं। तुम जो पकड लो हाथ मेरा दुनिया बदल सकता हूँ मैं। तुम्हे दुनिया के लिए अब खुद ही सनम पैसला की जिये। ओ मेरे दिल के चैंद चैंद आये मेरे दिल को दुबा की जिये। ओ मेरे दिल के चैंद ओ मेरे मेरे साथ हैं प्यारिया तो होता है या फिर नहीं होता है। वाकी तो आकर्षन एम्म अट्रैक्शन है βैसे आकर्षन तो घृत्वा कर्षन भी होता है धर दरदी censorship के आकर्षन को हम महसूस कर पाते। अजरिस महसूसने 1 चाह्जिस च्शोस तो ये इश्क अधूरापन होगा इस अधूरियपन को हम पूरा कैसे कर सकते हैं जी हाँ, निशीकंदा में आज आम बात कर रहे हैं इससी टॉपिक पर कि हम अपने इश्क को यानी प्यार को होर बहतर कैसे बना सकते हैं गने को इस पार आप ही जिबाते आप हैं अपनी रात के हमसफर मन्जू के साथ हो लहाँ लग जागने के हमको मिले रात के साथ है आज ये घड़िया नसीब से जीवर के देख देजिये हमकर अरीब से फिर आपके नसीब में ये बात हो नहो शायद फिर इसे जनू जाकात हो नहो लग जागने के बासा इके हम नहीं आएंगे बार बार बाहे गले में डाल के हमरा लिजार जार आखों से फिर ये प्यार के बरसात हो नहो शायद फिर इसे जनू में मुलापात हो नहो लग जागने के फिर ये खसीरात हो नहो शायद फिर इसे जनू मुलापात हो नहो लग जागने के साथ खुब सारी तारिफ भी करनी है जी हाँ वो कहते हैं ना कि जन्द खुबसूरत शब्दों से रिष्टे नए आयाम गढ़ लेते हैं वहीं लफजों के हिर फिर से रिष्टे अक्सर फरे भी हो जाते हैं इसलिए कोशिश केजिए कि अपनी साथे की खुबियों के तारिफ करें उनकी उपलबधियों के लिए उनकी तारिफ करें उन्हें बार बार यह अहसास दिलाएं कि आप उनके लिए कितने खास हैं कितने इस्पेशल हैं इसके लिए आप उनकी पसनेलिटी की तारिफ कर सकते हैं उनकी ब्यूटी की तारिफ कर सकते तारीफ को तारीफ की तरह ही किया जाए उसमें कोई मिलावटी पन नहीं होना चाहिए जब आप किसी की तारीफ करें तो खुद को एक स्टेप नीचे रखकर करें तभी वो तारीफ की कहीं न कहीं एहमियत और जादा बढ़ जाती है और हां इश्ट में गिफ्ट भी बहुत जरूरी होते हैं अब आप कहेंगे कि यह तो लालच की तरफ बढ़ना है नहीं बाबा गिफ्ट ऐसी होने चाहिए जिसमें आपकी क्रेटिविटी नजर आए इसके मैसीज और वोर्टसेप के इस जमाने में आप लैटर लिख सकते हैं यह थोड़ा सेंसिटिव भी होगा औ और यूनिक भी क्या कहते हैं आप मुझे मालूम है आप मेरे साथ हैं गाने के उस पार आप इसे बात हैं आप हैं मन्जु के साथ ला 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 मुझे प्यार में हद किसी ने लिखा है मुझे प्यार में हद किसी ने लिखा हैं लिखा है के दिल उसका मुझे के फिदा हैं मिला आज ता बोलता कुछ नहीं खुदा जाने उसकी ये कैसी अदा है उझे प्यार में हद किसी ने लिखा है मुझे देखता है बड़े प्यार से वो मुझे देखता है बड़े प्यार से वो मगर मैं जो देखो वो आँखे चुनाने छिरकता है वैसे तो वो जाने मुझे बल छिरकता है वैसे तो वो जाने मुझे बल मुझे कोई छेरे तो वो मारता है ये क्या राज है ये क्या राज है आपको कुछ पता है खुदा जाने उसके ये कैसी अदा है मुझे प्यार में खत किसी ने लिखा है हसीनों से यो शर्म आती हो जिसको मुखबत का दावा करे हो तो कैसे ये क्या खुब महभूब मुझे को मिलावे ये क्या खुब महभूब मुझे को मिलावे बहुत कर जमाने में आशिक है ऐसे सितंगर है वो सितंगर का अंदाज ही कुछ नया है खुदा जाने उसकी ये कैसी अदा है मुझे प्यार में खत किसी ने लिखा है लिखा है कि दिल उसका मुझे पे विदा है मिला आज तो बोलता कुछ नहीं खुदा जाने उसकी ये कैसी अदा है मुझे प्यार में खत किसी ने लिखा है रसे प्यार में खत लिखनाईश की बरकरावी के लिए बहुत जरूरी है खत में हम ज्यादा सेंसिटिव और इफेक्टिव हो पाते हैं जो कहीं ना कहीं हम शब्दों में या बूल कर बया नहीं कर सकते हैं निशिगंदा में आज हम बात कर रहे हैं अपने रिष्टों को बहतर कैसे बनाएं इसी टॉपिक पर और इसके लिए आप एक सपने की दुनिया भी रच सकते हैं मतलब करीबी इतने हो जाएं कि फासले की बात नहों पर ये भी सच है कि नजदीकियों को बढ़ाने के लिए माहुल का बहतर होना भी बहुत जरूरी है माहुल बनाने के लिए आप रोमेंटिक डीट प्लैन कर सकते हैं अब आप कहेंगे कि इसके लिए तो बाग घर से बाहर जाना होगा नहीं बापा आप घर पर ही केंडल म्यूजिक और टेस्टी फूड से एक सपनो जैसी दुनिया रच सकते हैं एक दूसरे से उनके अनुभव और फैंटेसी पूच सकते हैं इसके अलाबा प्यार को जताने और बढ़ाने का नायाब तरीका है कि अगर कोई रूट गया है तो उसे शरारती अंदाज में मना ले प्यार दर्शाने वाले सर्प्राइज आप पो दे सकते हैं और अगर शायरी पसंद है तो अब शायरी सुना सकते हैं फिलाल तो मैं शायरी भरा गाना आप तक महँचा रही हूँ गाने के उस पार अब भी सिबाते हैं किसे पेश करूँ नगमा उशेर की सौगात किसे पेश करूँ नगमा उशेर की सौगात किसे पेश करूँ ये छलकते हुए जजवात किसे पेश करूँ नगमा उशेर की शोखा आखो के उजालों को लुटाओं किस पर शोखा आखो के उजालों को लुटाओं किस पर मस्त जुलकों की सियह रात किसे पेश करूँ नगमा उशेर की गर्म तासा में छुपे राज बताओं किसको गर्म तासों में छुपे राज बताओं किसको नर्म हो चोड़ी कोई हम दम तो मिले कोई हम राज तम पावा कोई हम दम तो मिले दिल के धरकन के इशारात किसे पेश करूँ नगमा उशेर की ये है आकाश बानी और आप सुन रहे हैं कोल्ड हन्रेड पॉइंट वान पर मिलती है जिन्दगी में मुहाबत कभी कभी मिलती है जिन्दगी में मुहाबत कभी कभी मिलती है जिन्दगी में मुहाबत कभी कभी होती है दिल बरूं की इनायत कभी कभी होती है दिल बरूं की इनायत कभी कभी शर्मा के मून फेर नजर के सवाल पर शर्मा के मून फेर नजर के सवाल पर लाती है ऐसे मोड पे खुसमत कभी कभी मिलती है जिन्दगी में खुसमत कभी कभी खुल्पे नहीं है रोज दरीचे महार के खुल्पे नहीं है रोज दरीचे महार के आती है जानमन ये कयामत कभी कभी मिलती है जिन्दगी में मुहबत कभी कभी तनहा न कर्ट सकेंगे जवानी के रास्ते पेशाएगी किसी की जुरूरत कभी कभी मिलती है जिन्दगी में मुहबत कभी कभी फिर खोन जाए हम कहीं दुनिया की भीड में फिर खोन जाए हम कहीं दुनिया के भीड में मिलती है पास आने की मुहबत कभी कभी मिलती है पास आने की मुहबत कभी कभी होती है दिल बरो की नायत कभी कभी मिलती है जिन्दगी में मुहबत कभी कभी मिलती है जिन्दगी में मुहबत कभी कभी ये है आकाश वानी और आप सुन रहे हैं कोल्ड 100.1 पर नई सोच नई कहानी सोच ऐसी जिसने राश के दिहास में पहली बार जनजातिय ग्रामीन अंचल में जन्मीक लड़की को राश के सर्वोच समिधानिक स्थान तक पहुँचाया सोच ऐसी जिसने उस महिला को जारखन का पहला महिला गवनर बनाया आज उनकी कहानी सुने जिसमें अंच है कुछ नया कुछ पुरान गणतंत्र के भव्य भवन में हम मिले राश की प्रथम नागरेक माननिय राश्चुपती दुरौपदी मुर्मुची से सुने उनके कहानी उनकी जबानी नई सोच कहानी कुछ नई कुछ पुरानी ओल इंडिया रेडियो पर ये है आकाश वानी और आप सुन रहे हैं कोल्ड हन्रेड पॉइंट वान पर कोल्ड पॉइंट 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 रहे हैं सवाल अगर मैं करूँ जो तुमसे तो मुझको फिर क्या जवाब दोगे सवाल अगर मैं करूँ जो तुमसे तो मुझको फिर क्या जवाब दोगे अगर महबबत है तुमको मुझसे तो ये बताओ क्या फिर मुझको गुलाब दोगे तुम्हारी हर एक अदा पे पागल हुई हूँ जब जब तुमको देखा तुम्हारी हर एक अदा पे पागल हुई हूँ जब जब तुमको देखा तुम्हारी दुनिया को देखना है हमारी आखों को खाब दोगे घजल जो कह रहे हो मुझ पे मेरी तरफ तुम निगाह करके किताब जब आएगी तुम्हारी कहो क्या मुझको किताब दोगे यही अरज है मेरी खुदा से जो मेरे गम में शरी कहोगा मुझको ऐसा एहबाब दोगे सवाल अगर मैं करूँ जो तुम से तुम मुझको फिर क्या जवाब दोगे हन्ड़ पॉइंट बन वेगाहत्सपर आप सुन रहे हैं अकश्वनी गूल और मैं हूँ अपके साथ अपकी रात की हमसफर मन्जू वक्त हुआ है बारा बुचकर चालीस मिनट और साथ गितों के महफिल बातों के महफिल यानि आपकी अपनी महफिल इशिगंधा सुन रहे हैं आप गाता रहे मेरा दिल तू ही मेरी मन्जू गाता रहे मेरा दिल तू ही मेरी मन्जू कहीं बीते ना ये रातें गाता रहे मेरा दिल तू ही मेरी मन्जू नहीं बीते ना ये रातें गाता रहे मेरा दिल प्यार करने वाले हर प्यार ही करेंगे जलने वाले चाहे जल जल मरेंगे प्यार करने वाले हर प्यार ही करेंगे जलने वाले चाहे जल जल मरेंगे मिलके जो ठड़की है तो दिल हर दम ये कहेंगे कहीं बीते ना ओ कहीं बीते ना ये रातें कहीं बीते ना ये दिन तुगाता रहे मेरा दिल, तु हे मेरे मन के ओ मेरे हम राही, मेरे बाहथा में चलना, बदले दुनिया सारी, तुम ना बडलना प्यार हमें भी सिखला देगा, करदिश में संभलना, कहीं बीते ना, कहीं बीते ना ये राते, कहीं बीते ना ये दिल गाता रहे मेरा दिल, तु ही मेरे मन के दूरियां अब कैसी अर शाम जा रही है, हमको ढलते ढलते समझा रही है दूरियां अब कैसी अर शाम जा रही है, हमको ढलते ढलते समझा रही है आती जाती सांस जाने, कभसे गर रही है, कहीं बीते ना, कहीं बीते ना ये राते, कहीं बीते ना ये दिन जाता रहे मेरा दिन, तू ही मेरी नंज है, कहीं बीते ना ये राते, कहीं बीते ना ये दिन जाता रहे मेरा दिन ये है आकाश वानी और आप सुन रहे हैं, कोल्ड हन्रेड पॉइंट वान पर ये रहे हैं, कहीं बीते वानी वानी लाला जार लाला, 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 को सा ठील दे, तेरे वीं ना भी क्या जीना को सा ठील दे, तेरे वी ना भी क्या जीना तेरे बीना भी क्या जीना भूलों में गलियों में सपनों की गलियों में तेरे बीना कुछ कहीना तेरे बीना भी क्या जीना ओ साथी रे, तेरे बिना भी क्या जीना, तेरे बिना भी क्या जीना हर धड़कन में प्यास है तेरी सांसों में तेरी खुश्बू है इस धर्ती से उस अंबर तक मेरी नजर में तू ही तू है प्यार ये तूटे ना, तू मुझसे रूठे ना, साथ ये जूठे कभी ना तेरे बिना भी क्या जीना, ओ साथी रे तेरे बिना भी क्या जीना, तेरे बिना भी क्या जीना कर दो कर दो तुझ बिन जोगन मेरी राते तुझ बिन मेरे तिन बंजारे मेरा जीवन जलती धूनी पुझे पुझे मेरे सपने सारे तेरे बिना मेरी तेरे बिना मेरी मेरे बिना तेरी ये जिन्दगी जिन्दगी ना तेरे बिना भी क्या जीना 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 ये है आकाश बानी और आप सुन रहे हैं COLD 100.1 पर 100.1 मेगा हर्स पर आप सुन रहे हैं आकाश बानी गोल्ड वक्त हुआ है 12 बचकर 50 मिनाट और 30 सेकेंड और आप सुन रहे हैं अपना पसंदीदा प्रोग्राम निश्यगंधा और निश्यगंधा में आज हम बात कर रहे हैं कर रहे हैं रिष्टों के बारे में कि हम अपने रिष्टों को और पहतर कैसे बना सकते हैं उन्हें मजबूत कैसे बना सकते हैं तो क्योंकि फरवरी का महीना है और फरवरी का महीना यानि इश्क का महीना है तो इस तरह की बातें इश्क की बातें करना और ज़्यादा लाजमी हो जाता है आपको तो मालूम ही है मेरे साथ जुड़ने का मतलब है दिल से दिल तक जुड़ना ऐसा ही आपको अपने इसाथी के साथ जुड़ना है कोई भी रिष्टा लंबे समय तक तभी चल सकता है जब वो दिमाग से नहीं बलकि दिल से जोड़ा हो क्या कहते हैं आप जमालों में अब मेरे साथ हैं मुझे ऐसा लगता है कि ये इश्क में आधी से ज़्यादा बातें आखों ही आखों में हो जाती है अक्सल नजरों के फसाने जुआं से बयाने ही किये जाते पर आजकल मुबाइल की कनेक्टिविटी ने सभी बातों को बिमानी कर दिया है कहने का मतब यह है कि मुबाइल आपस की कनेक्टिविटी को बढ़ाने से ज़्यादा घटाने लगा है दिल की धड़कनों के तार जूड़नी की कुशिश होनी चाहिए किसी भी रिष्टे में साथी के हाट टू हाट कनेक्टिविटी पर फोकस करना है और गाना ये वाला तुम को देखा तो ये खयाल आया जिन्देवी धूप तुम खला साया तुम को देखा तो ये खयाल आया जिन्दगी धूप तुम खला साया तुम को देखा तो ये खयाल आया आज फिर दिल ने इक तमन्ना की आज फिर दिल ने इक तमन्ना की आज फिर दिल को हमने समझाया जिन्दगी धूप तुम घना साया तुम को देखा तो ये खयाल आया तुम चले जाओगे तो सूचेंगे हमने क्या खोया हमने क्या पाया हमने क्या पाया जिन्दगी धूप तुम घना साया तुम को देखा तुम ये खयाल आया हम जिसे गुन गुना नहीं सकते वक्त नहीं ऐसा गीत क्यों गाया वक्त नहीं ऐसा गीत क्यों गाया जिन्दगी धूप तुम घना साया तुम को देखा तु ये खयाल आया तुम को देखा तु ये खयाल आया वक्त नहीं गुना तुम घना साया जो लोग रिलिस्नेशिप में हैं उनके लिए तो मैंने बहुत सी बाते कहीं पर जो सिंगल है उनका क्या वो लोग अपना वेलेंटाइन वीक या फिर वेलेंटाइन डी कैसे सेलिबरेट करें सवाल तो बनता है सेल्फ लव थेरेपी बहुत अच्छी चीज है अगर आप अपने आप से प्यार करते हैं तो मुझे ऐसा लगता है कि आपको किसी और की जरुरत कभी नहीं पड़ेगी आप अपने आपको गिफ्ट दे सकते हैं अपने साथ टॉम ट्राइपे जा सकते हैं किसी व्रेधा हिश्रम में जा सकते हैं बुजर्गों के साथ वक्त बिता सकते हैं बच्चों के साथ ताइम स्पैन कर सकते हैं ये छोटी छोटी दूसरों की खुशियां भी आपको खुशों से भातेगी करके देखिए वाद अच्छा लगता है गने के उस पार आप ही से बाते तुम बे सहारा हो तो किसी का सहारा बनो तुम बे सहारा हो तो किसी का सहारा बनो तुमको अपने आप ही सहारा मिल जाएगा पश्टी कोई ढूबती पहुचा दो किनारे पे तुमको अपने आप ही किनारा मिल जाएगा तुम बे सहारा हो तो किसी का सहारा बनो तुम बे सहारा हो तो मसकर जिन्दा रहना पड़ता है अपना दुख खुद सहना पड़ता है रस्ता चाहे कितना निशिकंधा में आज के लिए इतना ही आपसे थोड़ी देर में होंगे हिंदी और अंग्रिजी में समाचार आपसे फिर मुलाकात होगी एक बच कर दस मिनट पर हमारे अगली प्रोग्राम गीत आज की ताज की ताज की ताज है ये आकाश्वानी है अब आप भवतारणी से समाचार सुनिए आपसे समाचार सुनिए